अब हम डिस्कस कर लेते हैं ABO blood group system. जो ब्लड ग्रुप सिस्टम्स हैं ये आपके मल्टीपल अलील्स के कैरेक्टरिस्टिक्स को फॉलो करते हैं और हमारी बॉडी के अंदर एटलीस्ट 30 जो है वो डिफरेंट ब्लड ग्रुप सिस्टम्स जो हैं वो डिस्कवर हो चुके हैं और स्टडी किए जा सके हैं। लेकिन इनके अंदर सबसे ज़्यादा जो फेमस है वो ABO and RH blood group system है। रीज़न ये है कि ABO and RH blood group system incompatibility show करते हैं जब दो डिफरेंट रिसिपिएंट अपने आप के साथ ब्लड को शेयर करें, यानी कि जब दो बरस हम लोग ट्रांसफ्यूज करते हैं ब्लड को तो उसके अंदर जो इनकम्पैटिबिलिटी शो करता है या जो रेसिस्टेंस शो करता है वो ABO blood group system है और RH blood group system है। इसलिए हम लोग सिर्फ इन्हीं दो ब्लड ग्रुप सिस्टम को सिग्निफिकेंटली स्टडी करते हैं और दुनिया में भी मोस्टली जब हम ब्लड ग्रुप का नाम लेते हैं तो हमारे जहन में ABO and RH blood group system ही आता है। पहले बात कर लेते हैं ABO blood group system को किसने डिस्कवर किया था। ABO blood group system जो है वो एक क्लासिकल एग्जाम्पल है आपके मल्टीपल अलील्स की, यानी कि एक जीन को मल्टीपल वैरायटीज जो है जीन्स की वो कंट्रोल करी। लेकिन इस मल्टीपल वैरायटीज का मतलब ये है कि एक जीन के अंदर जो है एक पर्सन जो है उसके पास सिर्फ दो जीन्स ही आएंगी, एक जीन जो है वो कोई और होगी और दूसरी कोई और। यानी कि हम लोग कहते हैं कि एक पर्सन के पास जो है वो सिंगल पेयर ऑफ जीन आता है तो वो वाकई में सिंगल पेयर ऑफ जीन आता है, लेकिन मल्टीपल जीन्स का मतलब ये होता है कि एक सिंगल ट्रेट को मोस्टली दो अलील्स जो होता है वो कंट्रोल कर रहे होते हैं हर ऑर्गेनिज्म में या दुनिया के अंदर। तो इस केस में एक जीन्स को जो है वो तीन कंट्रोल करें, लेकिन एक सिंगल पर्सन के पास जो है वो सिर्फ दो अलील्स जो होते हैं वो आते हैं। इसको हम लोगों ने 1901 के अंदर कार्ल लैंडस्टीनर ने जो था वो ABO blood group system discover किया। इसमें 4 डिफरेंट ब्लड्स हैं, A blood, B blood, O blood and AB blood. अब ये जो ABO blood group system है इसके अंदर ये क्या होता है, क्यों होता है और किस तरह से हम लोग जो है वो कहते हैं कि ए इस पर्सन के पास जो है वो ए ब्लड ग्रुप है, इसके पास बी ब्लड ग्रुप है या इसके पास जो है वो ओ ब्लड ग्रुप है। तो इसको अंडरस्टैंड करने के लिए आप इस चीज़ को देखें। हम सबको पता है कि हर सेल के ऊपर कोई ना कोई सरफेस मार्कर प्रेजेंट होते हैं जो उस सेल का एड्रेस होते हैं, और ये सरफेस मार्कर हर पर्सन के अपने जेनेटिक बेसिस की वजह से डिफरेंट होते हैं। यानी मेरी बॉडी के अंदर जो सरफेस मार्कर होंगे सारे सेल्स पे, जिसमें रेड ब्लड सेल्स, मेरे मसल सेल्स, मेरे वाइट ब्लड सेल्स, सब सेल्स आ रहे हैं, तो वो जो होंगे वो डिफरेंट होंगे इवन मेरे अपने फैमिली के पर्सन से। तो इसी तरह जो ब्लड ग्रुप होता है उनके ऊपर भी एक सर्टेन किस्म का जो होता है वो सरफेस मार्कर आता है, जिस सरफेस मार्कर को हम लोग एंटीजेंस कहते हैं। अब यहाँ पे आपने याद रखना है कि जो ए एंटीजन होता है वो ए जीन्स या ए अलील जो होता है वो कंट्रोल कर रहा होता है, और जिस बंदे के अंदर सिर्फ ए अलील होगा तो उसके रेड ब्लड सेल के ऊपर जो है वो ए एंटीजेंस के सरफेस मार्कर जो होंगे वो प्रेजेंट होंगे। और फिर जिस पर्सन के पास सिर्फ बी एंटीजन होगा उसके ब्लड के ऊपर जो है सिर्फ बी एंटीजन प्रेजेंट होंगे। एंड देन जिसके पास ए और बी ब्लड ग्रुप प्रेजेंट होंगे तो उसके पास ए और बी दोनों एंटीजन्स प्रेजेंट होंगे। ओ का मतलब ये है कि इसके पास कोई एंटीजन जो है वो प्रेजेंट नहीं है। तो इसको अब यहाँ तो हमने एंटीजन्स की बात कर ली, तो एंटीजन्स कौन क्रिएट कर रहा है? एंटीजन्स जो हैं वो जीन्स क्रिएट कर रही हैं। सो दैट्स वाई हम जब ABO blood group system की बात करते हैं तो हम इसके जेनेटिक बेसिस की बात करते हैं। एज आई टोल्ड यू कि इसके अंदर तीन जीन्स जो हैं वो कंट्रीब्यूट कर रही हैं। एक है आपके पास रिसेसिव जीन जिसको हम लोग आई जीन कहते हैं, then we have one dominant gene जिसे हम लोग आई ए कहते हैं, और दूसरी हमारे पास एक और डोमिनेंट जीन है जिसमें आई बी है। So this is the classification, classical example of multiple allele जिसके अंदर हमारे पास दो डोमिनेंट अलील्स हैं और एक रिसेसिव अलील है। लेकिन हर इंसान के पास या तो रिसेसिव आएगी या दोनों डोमिनेंट आएगी, दो ही आएंगी। लेकिन इसे मल्टीपल अलील में क्यों स्टडी किया जाता है? क्योंकि इसके पास दो डोमिनेंट अलील्स हैं instead of one dominant allele. क्योंकि हमने जो है मेंडेलियन कैरेक्टर्स में जितने भी अलील्स पढ़े थे उनमें एक डोमिनेंट होता है और एक रिसेसिव होता है। इस केस में दो डोमिनेंट हैं और एक रिसेसिव अलील है। दैट्स वाई हम इसे मल्टीपल अलील का नाम देते हैं, क्योंकि ये वाहिद अलील्स हैं जब वेरी फ्यू ऐसे जीन्स होते हैं जिनके अंदर दो डोमिनेंट जीन्स जो होती हैं वो प्रेजेंट होती हैं। अब इसकी वजह से अगर हम इसके जीनोटाइप और फिनोटाइप को देखें तो लेट सपोज करें किसी के पास अगर ब्लड ग्रुप बी आया है तो इट मीन्स कि इसकी जीनोटाइप के अंदर या तो दोनों डोमिनेंट बी अलील्स प्रेजेंट होंगे या एक डोमिनेंट बी और एक रिसेसिव आई जीन प्रेजेंट होगा। सो ये दोनों जीनोटाइप होल्डिंग पर्सन जो होगा उसके फिनोटाइप में बी ब्लड ग्रुप आएगा। इसी तरह जब किसी पर्सन का ब्लड ग्रुप जो है वो ए होगा, इट मीन्स कि उसके पास या तो हेटेरोजाइगस कंडीशन है जिसमें एक आपके पास डोमिनेंट अलील आया और एक रिसेसिव, या दोनों जो हैं वो होमोजाइगस डोमिनेंट कंडीशंस है जिसमें आई ए और आई ए आर है। देन अगेन जिसके पास ए भी होगा तो एज द नेम शो कि इसके पास सिर्फ एक ही कॉम्बिनेशन होगा जिसमें दोनों डोमिनेंट अलील्स जो हैं वो आपके पास आएंगे। और ओ ब्लड ग्रुप का मतलब ये है कि इसके पास सिर्फ दो रिसेसिव अलील्स आएंगे और कोई डोमिनेंट अलील नहीं है। सो दैट्स वाई वो जो है वो अपने आप को कोई एंटीजेंस प्रोड्यूस नहीं करेगा, उस ब्लड ब्लड सेल पे कोई एंटीजन प्रेजेंट नहीं है। अब ये जो एंटीजन का ताल्लुक है, ये एंटीजन्स क्यों होते हैं और इनका क्या प्रोनाउंस इफेक्ट प्रोड्यूस होता है, वो आपका जो है वो एंटीजन्स होने या ना होने से नहीं बनेगा, बल्कि इन एंटीजन्स के अगेंस्ट जो रिस्पॉन्स प्रोड्यूस होता है जिसको हम लोग एंटीबॉडीज कहते हैं, उनके ब्लड में प्रेजेंट होने की वजह से इसका जो इफेक्ट है वो काफ़ी ज़्यादा प्रोफाउंड और पा-, काफ़ी ज़्यादा जो होता है वो सिग्निफिकेंट एंड क्लियर होता है। अब अगर हम यहाँ पे देखें तो ए ब्लड ग्रुप जो है उसके अंदर सेल के ऊपर ए एंटीजन प्रेजेंट है, लेकिन इसके अंदर जो मिसिंग है वो कौन सा है, वो बी एंटीजन मिसिंग है। सो दैट्स वाई बी के अगेंस्ट जो है वो एंटीबॉडीज प्रोड्यूस हो जाएंगी। इसी तरह अगर बी ब्लड ग्रुप है तो उसके अंदर जो अलील मिसिंग है, डोमिनेंट अलील, यहाँ पर डोमिनेंट अलील की बात हो रही है, वो आपके पास ए है।
तो इट मीन्स कि इसके अगेंस्ट जो एंटीबॉडीज प्रोड्यूस होंगी वो ए एंटीबॉडीज होंगी। अब जब ए बी ब्लड ग्रुप है तो उसके अंदर दोनों एंटीजन्स हैं, antigen A and antigen B, तो इसके अंदर कोई एंटीबॉडी प्रोड्यूस नहीं होगी। जबकि ओ ग्रुप में देखें तो ओ ग्रुप में कोई एंटीजन प्रेजेंट नहीं है, सो दोनों डोमिनेंट एलील्स के अगेंस्ट दोनों डोमिनेंट एंटीबॉडीज प्रोड्यूस होंगी। तो इस तरह हमारी जो, जो एंटीबॉडीज की प्रोडक्शन है ये आपकी ब्लड ट्रांसफ्यूजन के अंदर काफ़ी ज़्यादा माइंड में रखी जाती है। ट्रांसफ्यूजन प्रिंसिपल को हम लोग देख लेते हैं। अक्सर आपने देखा होगा कि जो है वो हम लोग कहते हैं कि किसी बंदे को जो है वो ब्लड की ज़रूरत है, तो ब्लड की ज़रूरत जो होती है वो उस कंडीशन में होती है जब आपका जो है वो पर्सन की बॉडी के अंदर जो ब्लड लेवल है वो काफ़ी ज़्यादा लो हो जाए। तो फिर जब वो पर्सन जो होता है वो ब्लड जो रिसीवर होता है उसका हम लोग ब्लड ग्रुप के अकॉर्डिंग जो होता है उसे ब्लड ट्रांसफ्यूज़ करते हैं। अब यहाँ पे ब्लड ट्रांसफ्यूजन जो है वो डोनर या रिसीवर दोनों के ब्लड्स को चेक करने के बाद दोनों के ब्लड्स की कंपैटिबिलिटी को देखकर देन ब्लड को ट्रांसफ्यूज़ किया जाता है। ऐसा क्यों होता है, इसको अंडरस्टैंड आप इस तरह से करें कि जो रिसीवर होता है उसके ब्लड में अगर डोनर का दिए जाने वाले ब्लड के एंटीजन्स प्रोड्यूस हों या एंटीबॉडीज़ मौजूद हों तो वो एंटीबॉडीज़ उस रिसीवर की बॉडी के अंदर जो एंटीबॉडीज़ हैं वो डोनर के ब्लड जैसे ही उसकी बॉडी के अंदर आएगा उस पर अटैक करेंगी और उस ब्लड को किल कर देंगी। इस तरह रिसीवर की बॉडी जो है वो सारा न्यू ब्लड डिस्ट्रॉय कर जाएगी और रिसीवर की बॉडी के अंदर ब्लड आपने जितना एक्स्ट्रा डालेंगे उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। सेकंड, जो रिसीवर की बॉडी ने जब ब्लड डिस्ट्रॉय किया तो डिस्ट्रॉय करने के बाद ब्लड के क्लम्प्स प्रोड्यूस हुए, क्लॉट प्रोड्यूस हुए। ये क्लॉट रिसीवर की पूरी बॉडी के अंदर डिस्ट्रीब्यूट होकर उनकी ब्लड वेसल्स को डिस्ट्रॉय कर देंगे या ब्लड वेसल्स के अंदर ब्लॉकेज डालेंगे, जिसकी वजह से रिसीवर की जो है वो डेथ भी हो सकती है। सो दैट्स वाई हम लोग जब किसी को भी ब्लड लगाते हैं तो इस चीज़ को देखते हैं कि उसकी बॉडी में इन ब्लड्स के खिलाफ एंटीबॉडीज़ तो प्रोड्यूस नहीं है। अगर वो एंटीबॉडीज़ हैं तो हम वो एंटीजन नहीं इंट्रोड्यूस करवाएंगे जिसके अगेंस्ट रिसीवर की बॉडी के अंदर एंटीबॉडीज़ प्रेजेंट है। अब ये एंटीबॉडीज़ और एंटीजन्स का क्या कॉम्बिनेशन है या क्या रिलेशन है, इसको हम लोग यहाँ देख लेते हैं। अगर हम बी ब्लड ग्रुप की बात करें तो उसकी बॉडी के अंदर कौन सी जो है वो एंटीजन्स प्रेजेंट है, उसकी बॉडी में एंटीजन्स बी प्रेजेंट है। तो एंटीजन बी होने का मतलब क्या है कि एंटीबॉडी ए प्रोड्यूस होगी। सो दैट्स वाई हम लोग उसको ऐसा ब्लड नहीं लगाएंगे जो कि जो है वो एंटीबॉडीज जिसके अंदर एंटीजन ए आए। तो एंटीजन ए किसके अंदर नहीं है, बी ब्लड ग्रुप में और ओ ब्लड ग्रुप में, क्योंकि ओ ब्लड ग्रुप में भी कोई एंटीजन ए प्रेजेंट नहीं है। इसी तरह जब हम ए ब्लड ग्रुप की बात करते हैं तो वो जो है वो रिसीव उस बंदे से कर सकता है जिसकी बॉडी में कोई भी जो है वो एंटीजन बी प्रेजेंट ना हो। तो हमारे पास अगेन ए ब्लड ग्रुप के अंदर कोई एंटीजन बी प्रेजेंट नहीं होता, सो दैट्स वाई हम उसे लगा सकते हैं।
एंड ओ के अंदर भी कोई बी एंटीजन प्रेजेंट नहीं होता, इसलिए हम उसे भी लगा सकते हैं। जब हम ए बी की बात करें तो ए बी के अंदर दोनों एंटीजन प्रेजेंट है, इसलिए वो दोनों किस्म के ब्लड ले सकते हैं। यानी वो ए ब्लड भी लेगा तो उसकी ब्लड के अंदर एंटीजन ए है, तो रिसीवर की बॉडी में ऑलरेडी ए बी प्रेजेंट है तो उसे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। फिर वो बी भी ले सकता है तो बी जो है वो बी एंटीजन भी उसकी बॉडी में प्रेजेंट है तो उससे भी उसे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और ओ के अंदर क्योंकि कोई एंटीजन ही नहीं होते तो उसकी बॉडी में भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब जब हम ओ की बात करें तो ओ ब्लड ग्रुप के अंदर जो है वो एंटीबॉडीज कोई एंटीजन प्रेजेंट नहीं है, तो हम उसे ऐसा ब्लड नहीं दे सकते जिसके अंदर कोई एंटीजन हो, क्योंकि रिएक्शन हो जाएगा। तो दैट्स वाई ऐसा ब्लड ग्रुप जिसके अंदर कोई एंटीजन नहीं होता वो ओ ही होता है। सो दैट्स वाई ओ सिर्फ ओ से ही जो है वो ब्लड रिसीव कर सकता है। तो ये देखते हुए हम लोग जो है वो समटाइम्स जो बेबीज़ होते हैं, जो पेरेंट्स होते हैं, उनके डिफरेंट ब्लड ग्रुप्स जो होते हैं वो बच्चों के अंदर different types of combination of blood groups create करते हैं। तो उसके जो है वो आपकी बॉडी के अंदर दो जेनेटिक प्रॉब्लम्स गिवन है। पहले जेनेटिक प्रॉब्लम के अंदर ये है कि a person with A blood group marry a woman with B blood group. अब ए ब्लड ग्रुप और बी ब्लड ग्रुप लेने जो पेरेंट्स हैं उनके जो बच्चे हैं उनमें डिफरेंट कॉम्बिनेशन प्रोड्यूस हुए हैं। चारों जो है वो कॉम्बिनेशन यानी कि ए, बी, ओ और ए बी, ये चारों प्रोड्यूस हुए हैं। ये किस कंडीशन में प्रोड्यूस होंगे और ये पॉसिबल कैसे है ये आपने बताना है। तो इसमें अगर आप देखो तो ए ब्लड ग्रुप के अंदर जो है ये उसी कंडीशन में होगा जब जो मैन है, मैन जो है वो हेटेरोजाइगस हो, यानी कि आई ए और आई, और वुमेन भी जो है वो भी हेटेरोजाइगस हो, इट मीन्स आई बी और आई। अगर हम इनका क्रॉस करवाएं, मैन का हम लोग, आपकी मर्जी आप जिस पेरेंट का जो है वो ऊपर रख लें। अब यहाँ पे जो है वो हमारे पास कौन सा ब्लड जो है वो आ रहा है, हमारे पास आई ए और आई बी दोनों आ रहे हैं, तो इस वजह से जो है वो ब्लड ग्रुप कौन सा प्रोड्यूस होगा, ए बी। इस केस में आई बी और जस्ट आई आए हैं तो हमारे पास बी ब्लड ग्रुप प्रोड्यूस हो रहा है। इस केस में आई ए और आई हैं तो हमारे पास ए ब्लड ग्रुप हो रहा है। इस केस में हमारे पास दोनों आई आ रहे हैं तो हमारे पास ओ ब्लड ग्रुप आ रहा है। सो, इसको देख के जो है वो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर पेरेंट्स हेटेरोजाइगस हों ए और बी के तो देन चारों कॉम्बिनेशन प्रोड्यूस होंगे। मैंने होमोजाइगस का वर्ड इसलिए यूज़ नहीं किया क्योंकि होमोजाइगस अगर होता तो ये रिसेसिव जीन्स प्रेजेंट ना होते, और अगर रिसेसिव जीन प्रेजेंट ना होते तो हमारे पास ओ ब्लड ग्रुप प्रेजेंट नहीं हो सकता था। सो ओ ब्लड ग्रुप लाने के लिए हमें ये अज्यूम करना पड़ता है कि जो पेरेंट्स हैं वो हेटेरोजाइगस हैं, ताकि दोनों रिसेसिव जब कंबाइन हो तो ओ ब्लड ग्रुप का फिनोटाइप जो है वो प्रोड्यूस कर सकें। जो दूसरी जेनेटिक प्रॉब्लम है उसके अंदर हमारे पास है कि जो वुमेन है उसके पास बी ब्लड ग्रुप है, तो जो उसका बेबी है उसके पास ओ ब्लड ग्रुप है। अब इससे जो है वो क्या हो सकता है कि मदर और चाइल्ड के अंदर कौन सा जो है वो ब्लड ग्रुप हो सकता है जीनोटाइप। अगर मदर को जो है वो चाइल्ड के अंदर ओ ब्लड ग्रुप है तो इट मीन्स कि डेफिनेटली जो पेरेंट्स हैं वो हेटेरोजाइगस हैं।
क्योंकि अगर पेरेंट्स हेटेरोजाइगस नहीं होंगे तो ओ प्रोड्यूस नहीं होगा, जैसे मैंने आपको पिछले जेनेटिक प्रॉब्लम में बताया था। तो इसीलिए जो आपके पेरेंट्स हैं उनमें जो फादर होंगे वो भी हेटेरोजाइगस होंगे और वो हेटेरोजाइगस होंगे विद ए ब्लड ग्रुप, और जो मदर होंगी वो भी हेटेरोजाइगस होंगी विद बी ब्लड ग्रुप। तभी ताकि जब मदर और पेरेंट्स जो हैं वो कंबाइन करेंगे तो उनके कम्बिनेशन से जो है वो हमारे पास रिसेसिव ब्लड ग्रुप जो कि ओ ब्लड ग्रुप है वो आ सकते हैं। सो दैट्स वाई फादर का जो जीनोटाइप है वो नहीं होना चाहिए होमोजाइगस डोमिनेंट। अगर फादर होमोजाइगस डोमिनेंट होंगे तो ये रिसेसिव जो है वो ट्रेट नहीं आ सकता और बच्चे का फिनोटाइप ओ नहीं हो सकता। तो जब भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि ओ ब्लड ग्रुप किस कंडीशन में आएगा, ये हमेशा उसी कंडीशन में आएगा जबकि फादर और मदर दोनों हेटेरोजाइगस हों। इसके साथ ही हमारा जो है वो ABO blood group system जो है वो कंप्लीट हो गया। आपने जो है वो इसके अंदर जो ब्लड ट्रांसफ्यूजन प्रिंसिपल्स हैं उनको अच्छी तरह से मेमोराइज करना और ये याद रखना कि कौन सा एंटीजन हो, तो एंटीजन मैचिंग के बेसिस पे जो होता है वो डोनर और रिसीवर जो है वो ब्लड ट्रांसफ्यूज कर सकते हैं। अगर एंटीजन मैच नहीं करेंगे तो ब्लड ट्रांसफ्यूजन नहीं हो सकता, क्योंकि जो रिसीवर होगा उसकी बॉडी के अंदर वो ब्लड जो होगा वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा, रिएक्शन होगा और रिएक्शन की वजह से जो रिसीवर है उसकी जान को ख़तरा भी हो सकता है। तो हमेशा जब भी आप लोग ब्लड ग्रुप्स को याद करें तो उसी टाइम आपने याद रखना है कि वही ब्लड ग्रुप ट्रांसफ़र होंगे जिनके एंटीजन मैच करेगा। Thank you.